जय हिंद प्यारे साथियों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसी भर्ती के बारे में जिसमें ना कोई आपकी दौड़ होती है, ना ही लंबाई ली जाती है, ना ही कोई चेस्ट चेक होती है। और सबसे अच्छी बात कि यहाँ पे रिटन एग्जामिनेशन में भी आपकी इंग्लिश नहीं आती है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को डर लगता है इंग्लिश से कि इंग्लिश सेक्शन नहीं होना चाहिए। तो जिन सभी चीजों का आपको डर होता है वो सभी चीजें इस भर्ती में ऐड नहीं है, यानी कि बिना दौड़ के, बिना हाइट के, बिना चेस्ट के और बिना इंग्लिश सब्जेक्ट के यहाँ पे आप गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं। और वो भी केवल एक फेज में। यहाँ पे केवल आपका रिटन एग्जामिनेशन होता है। अगर आप रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसी के बेसिस पे डायरेक्टली आपको जॉब मिल जाती है, वो भी दिल्ली पुलिस में। अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये दिल्ली पुलिस में एमटीएस सिविलियन की भर्ती यहाँ पे होने वाली है, जिसमें कुल पद आपके 888 रहने वाले हैं। तो पूरी भर्ती के बारे में आप सभी को जानकारी मिलने वाली है, क्योंकि एक बहुत अच्छी ग्रेट अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए। तो अभी से अगर आप इसकी तैयारी में लग जाते हैं तो निश्चित तौर पर आपको ये जॉब मिल सकती है। तो पूरी इंफॉर्मेशन देंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर लें, ताकि फ्यूचर में आने वाले हर एक जॉब अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें यहाँ पे बताते हैं, क्योंकि दिल्ली पुलिस की तरफ से इसका ऑफिशियल अपडेट जारी कर, कर दिया गया है, वो भी मैं आप सभी को दिखाऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं वैकेंसी के बारे में। तो बहुत सारे कैंडिडेट को दिल्ली पुलिस का नाम सुनते ही ये कंफ्यूजन हो जाता है कि ये इसके लिए ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या केवल ये दिल्ली वाले कैंडिडेट के लिए वैकेंसी रहेंगी। तो आप सभी को बता दें कि इस जॉब के लिए ऑल ओवर इंडिया से कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, यानी कि भारत के आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही में बात करें यहाँ पे पोस्ट के बारे में कि पोस्ट कितनी रहेंगी, तो 888 आपकी पोस्ट है। और सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है ऐसी वैकेंसी में पूछा जाता है कि इसके जो सेंटर रहेंगे एग्जामिनेशन के वो कहाँ रहेंगे। तो ऑल ओवर इंडिया वाइज इसके सेंटर बनाए जाएंगे, तो आपके राज्य में भी और आपकी सिटी में भी इसका सेंटर रहेगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप कहीं से भी बिलोंग करते हो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो आपकी वैकेंसी होती है, जैसे कि आपका एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ कुक हो गया, वाटर कैरियर हो गया, सफाई कर्मचारी हो गया, मोची हो गया, धोबी हो गया या टेलर हो गया, इसके अलावा गार्डनर जैसी और भी कुछ वैकेंसीज होती हैं जो कि इस वैकेंसी में यानी इस भर्ती में शामिल होती हैं। यानी कि अगर हम कुल मिला के कहें तो आप एक तरह से ऐसे समझिए कि दिल्ली पुलिस में ट्रेड्समैन की ये वैकेंसी निकाली गई है। आगे बढ़ते हैं और आगे अगर हम बात करें एज क्राइटेरिया, तो एज क्राइटेरिया बहुत ही बढ़िया रहता है कि यहाँ पे 18 से 27 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस बार उम्मीद है कि 2 से 3 साल का आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल सकता है। तो हो सकता है कि 18 से 30 साल तक के सभी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएं। वहीं पे अगर हम बात करें कि अगर आप ओबीसी कैंडिडेट होंगे तो आपको तीन साल की उम्र सीमा में छूट मिलेगी और एससी और एसटी होंगे तो आपको पांच साल की उम्र सीमा में छूट मिलती है। उम्र की जो गणना है वो हो सकता है फर्स्ट जनवरी 2023 से काउंट की जाए, इसमें थोड़ा सा डाउट है, लेकिन अभी इसके बारे में कंफर्म नहीं आप कहा जा सकता कि एक जनवरी 2023 से ही आपकी उम्र की गणना होगी, लेकिन पूरी उम्मीद है कि इसी दिन आपकी उम्र की गणना की जाएगी। आगे बढ़ते हैं तो फिर बात आ जाती है सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो केवल एक पेपर आपका होता है, अगर इसी पेपर के बेसिस पे आपकी जो मेरिट होती है वो बनती है। अगर आपने इस पेपर को क्वालिफाई कर लिया तो नौकरी आपकी पक्की, बाकी का नॉर्मली आपका क्वालिफाइंग नेचर का स्किल टेस्ट होता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। आगे बढ़ते हैं तो आगे फिर बात आती है qualification. Qualification मात्र यहाँ पे टेंथ पास रखी गई है, यानी कि आपने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से अगर दसवीं पास कर रखी है यानी मैट्रिकुलेशन, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कितनी भी आपकी परसेंटेज हो, कोई भी परसेंटेज का इश्यू नहीं है, सिर्फ आपके पास पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पे फिर बात आ जाती है रिटन एग्जामिनेशन के Syllabus के बारे में। तो देखिए रिटन एग्जामिनेशन में जो दिक्कत होती है एमटीएस की जैसे वैकेंसी होती है तो उसमें आपका इंग्लिश होता है, तो इंग्लिश से बहुत सारे कैंडिडेट को ये रहता है कि यार इंग्लिश नहीं होती तो अच्छा होता, तो यहाँ पे आपकी इंग्लिश नहीं होती है। यहाँ पे फर्स्ट सब्जेक्ट आपका रहता है रीजनिंग, जिसमें आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 25 मार्क्स आपको दिए जाते हैं। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स आपके होते हैं और जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछे जाते हैं। यानी कि इंग्लिश वाला जो पोर्शन है वो इसी में मर्ज है, इंग्लिश यहाँ पे आपको नहीं देखने के लिए मिलेगी और 50 नंबर आपको दिए जाएंगे, यानी कि 100 क्वेश्चन का आपका पेपर होगा और 100 नंबर आपको दिए जाएंगे और 90 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। लेकिन इस बार उम्मीद लगाई जा रही है कि आपके Syllabus में थोड़े बहुत बदलाव देखने के लिए मिल सकते हैं। तो ये हो गया आपका Syllabus. इसके अलावा अगर आगे जो भी बच्चे Delhi Police MTS की तैयारी बेहतर तरीके से करना चाहते हैं उन्हें बेस्ट बुक मिल जाती है चक्षु पब्लिकेशन की, जिससे आप अपनी तैयारी काफी बेहतर तरीके से कर सकते हैं, जिसमें आपको 2450 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाते हैं, 20 प्रैक्टिस सेट मिल जाते हैं। साथ ही में यहाँ पे आपके लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे ये बुक है और इस बुक को आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से परचेस कर सकते हैं। बुक को परचेस करने का लिंक भी आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से जाके आप बुक को ऑर्डर कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो फटाफट से बुक को ऑर्डर कर लीजिए। आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पे बात आती है कि आपके Syllabus के बारे में, यानी कि जो आपका इससे अगला फेस होता है ट्रेड टेस्ट वगैरह के बारे में। तो देखो ट्रेड टेस्ट के बारे में भी आप सभी समझ लें कि होता क्या है। ट्रेड के लिए आप अप्लाई करेंगे, यानी धोबी के लिए अप्लाई करते हैं तो धोबी वाली ट्रेड आपको पास करनी होगी। और ये जो ट्रेड टेस्ट होता है वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है, यानी कि मेरिट पे इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। साथ ही में जो आपका यहाँ पे ट्रेड टेस्ट होता है वो 20 नंबर का होता है, 20 में से आपको 10 नंबर लेके आने होंगे। अगर 50% आप मार्क्स ले आते हैं तो आप क्वालिफाई से कर जाएंगे और आपकी जो मेरिट बनेगी वो रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपकी मेरिट बनेगी।
अगर बात करें सैलरी की तो 18,000 से लेके 56,900 पर मंथ आपकी सैलरी मिलती है। दिल्ली में आपकी पोस्टिंग होती है। बहुत ही बढ़िया जॉब है कि सबसे अच्छी बात है कि दिल्ली में रह के आप अन्य किसी और एग्जाम की भी तैयारी कर सकते हैं, तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी भी रहती है। इसके अलावा बात करें एप्लीकेशन फीस की, अगर आप जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस हैं तो सौ रुपए की आपको फीस पे करनी होगी। अगर आप हैं फीमेल, एससी, एसटी या एक्स सर्विसमैन तो आप फ्री में इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, आपको कोई भी फीस पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पे दिल्ली पुलिस के द्वारा एक नोटिस भी जारी किया गया है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन जो डेट रहेगी वो आपकी 10 अक्टूबर 2023 से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट है आपकी 31 अक्टूबर 2023 और आपकी एग्जामिनेशन डेट भी डिक्लेयर हो चुकी है कि 6 फरवरी से लेके 19 फरवरी 2024 तक आपके एग्जामिनेशन चलेंगे। तो देखो सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको ये क्लियर है कि आपके फॉर्म कब से फिल होंगे और लास्ट डेट क्या है और आपके एग्जाम भी कब से होंगे। अगर आपको नौकरी चाहिए तो अभी से आपको इसकी तैयारी में जुट जाना चाहिए, क्योंकि देखो कंपटीशन हर किसी वैकेंसी में, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो पहले से ही एडवांस आपको सोचना पड़ेगा और तैयारी भी करनी पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं office of the commissioner of Delhi police की तरफ से जारी किया गया है 23/7/2023 का ये नोटिस है। राज्यसभा में ये पूछा गया था, जिसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है कि कितनी कितनी वैकेंसी निकाली जाएंगी। तो हर एक डिपार्टमेंट के बारे में वैकेंसी बताई गई है। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो अभी वैकेंसी चल रही है अड़तीस सौ इकसठ वैकेंसी पे अभी रिक्रूटमेंट चल रहा है, बाकी का नौ हजार चार सौ छियासी वैकेंसी अभी निकाली जाएंगी, जिसमें से सभी वैकेंसी का ब्यौरा भी दिया गया है। तो सभी वैकेंसी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी वैकेंसी फिल हो चुकी है, वैकेंट पोस्ट कितनी है। तो टोटल वैकेंट पोस्ट आप सभी को यहाँ पे दिखा दी गई है कि भाई टोटल जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है वो इतनी है और यहाँ पे जो प्रेजेंट में यहाँ पे इतने पोस्टेड है, बाकी की आपकी इतनी वैकेंसी खाली है। इसके अलावा अगर आप बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कैडर वाइज आपकी वैकेंसी दी गई है, टोटल चीजें बताई गई हैं कि इतनी वैकेंसी अभी निकाली जाएंगी, जिसमें से आठ हजार पांच सौ सत्तानवे वैकेंसी एक बार में और इसके अलावा फेज थर्ड में आपकी आठ सौ नवासी वैकेंसी निकाली जाएंगी, जिसमें एमटीएस की आठ सौ अट्ठासी वैकेंसी रहने वाली है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको और भी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएंगी, जिसमें आप देखेंगे एमटीएस सिविलियन, जिसमें आपको देखने के लिए मिलेगा आठ सौ अट्ठासी आपकी वैकेंसी है और online application will be accepted from the tenth of October to thirty first October two thousand twenty three and computer based examination will be conducted on छह सात आठ नौ बारह तेरह पंद्रह सोलह एंड उन्नीस फरवरी को आपका एग्जामिनेशन होगा। और यहाँ पे जो एग्जामिनेशन कैलेंडर है वो एसएससी के द्वारा जारी भी किया जा चुका है। तो ये सारी चीजें ऑलमोस्ट क्लियर हो चुकी हैं। तो जो भी बच्चे दिल्ली पुलिस में एमटीएस की जॉब की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी में पूरी तरह से जुड़ जाइए, क्योंकि आपकी वैकेंसी की सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं। ऑफिशियली एसएससी के द्वारा कैलेंडर में भी जारी कर दिया गया है, साथ ही में दिल्ली पुलिस कमिश्नर की तरफ से नोटिस जारी किया गया है, वो भी आप देख सकते हैं, जिसमें सभी वैकेंसी का ब्यौरा आपको दिया गया है। तो उम्मीद करता हूं कि अब किसी भी बच्चे को किसी भी बात को लेकर डाउट नहीं होगा। यहाँ पे सारी चीजें मैंने भर्ती से संबंधित आपको पहले से ही क्लियर कर दी हैं। तो आगे की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना ताकि हर एक अपडेट आपको रेगुलर मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।